नमस्कार, मैं हूं सौरभ कुमार। News 24 डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। इस वक्त हमारे साथ VIP सुप्रीमो Mukesh Sahani है। सर, ये बताइए, इस महीने आपका कार्यकाल खत्म हो रहा है, उसके बाद क्या?
नहीं, ठीक है, एक प्रक्रिया है जो जो समय के लिए, अवधि के लिए हमें विधान परिषद सदस्य में बना था, तो समय ख़त्म हो रहा, तो ये एक प्रक्रिया है। और हम लोग जो काम कर रहे हैं, पार्टी को विस्तार कर रहे हैं, संगठन मजबूत कर रहे हैं, ये सब पे लगे हुए हैं और काम किए तभी इस जगह पे पहुँचे हैं। और अभी तो इस जगह पे पहुँच चुके हैं, पूरे Bihar में संगठन पार्टी मजबूत हो चुका है। और हम लोग तो अपने लिए तो राजनीति कर नहीं रहे हैं, अपने लोगों के लिए कर रहे हैं, अपनी विचारधारा के लिए कर रहे हैं कि हमारी विचारधारा जिंदा रहे, गरीब गाँव के लोगों को इसका लाभ मिले। अपने ज़िंदगी के लिए बेहतर अगर रहता तो किसी के भी गोद में बैठ जाए तो शायद ज़िंदगी भर तक कभी ख़त्म नहीं होगा। तो हम लोग तो यहाँ बनाने के लिए आए हैं, ना ही बनने के लिए आए हैं। आपने देखा कि 2020 के विधानसभा में पहली बार चार गो विधायक हमने बनाया और ये पहली बार हमने एक मल्लाह निषाद का बेटा Bihar में मुख्यमंत्री बनाए। हमारे समर्थन से ही Bihar में मुख्यमंत्री बना ना, अगर हम समर्थन नहीं देते तो शायद नहीं बनता मुख्यमंत्री। तो हमने मुख्यमंत्री बनाया, हमने विधायक बनाया, हमारे समर्थन से Bihar में बत्तीस गो मंत्री बने। तो ये एक प्रक्रिया है। तो हम लोग बनने के लिए नहीं, बनाने के लिए आए हैं और उस प्रक्रिया में बनते रहेंगे। तो हमारा संगठन पार्टी पे हम लोग काम कर रहे हैं और 2024 में मजबूती से पार्टी चुनाव पूरे प्रदेश में लड़ेंगे, 2025 की तैयारी कर रहे हैं और ये चलता रहेगा। अभी हम लोगों ने तो विधायक बनाया, लेकिन कुछ लोग गलत करने वाले लोग आ, हमारे साथ गलत किया, उसका भी हम लोगों ने जवाब दे दिया बोछा में। और और भी आने वाले समय में समय है हमारे पास, उसका जवाब देते रहना है। जो लोग गलत किए हैं उनको जवाब मिलेगा आने वाले समय में।
लेकिन ये बात तो है ना कि पावर की जो लड़ाई है, आपने सड़क से शुरू किया था, संघर्ष शुरू किया था, फिर आप यहाँ तक पहुँचे थे, लेकिन फिर आप वहीं पहुँच गए। ये इस बात का तो अफसोस लगता है ना?
हाँ तो ठीक है, नहीं उस जगह तो कभी नहीं छूटना चाहिए। सड़क जो है पावर में आइए, लेकिन सड़क आपसे कभी छूटना नहीं चाहिए। और जिसको सड़क छूट गया उस रोज फिर आप कहीं के नहीं है। तो सड़क तो हमारे लिए चाहिए ही चाहिए हमेशा। हमने आपने देखा होगा कि पावर में रहकर भी हम सड़क को नहीं छोड़े, हम अपने वजूद की लड़ाई लड़े, उत्तर प्रदेश जाके चुनाव लड़े, हमारे अपनी विचारधारा को, हमारी पार्टी को बढ़ाना था, हमने लड़ाई लड़ा। आपने देखा कि Bihar में भी जब भी जो बात होता था वो हम प्रमुखता से रखते थे। अभी आपने देखा कि पप्पू यादव जी को उन्होंने जेल में डाल दिया। तो उस समय में कोरोना काल में जिस समय में लोगों को उनसे उम्मीद था, लोगों के बीच में वो जाते थे, हमने कहा सरकार को कि ये गलत टाइमिंग है, इस समय में इस तरीके से नहीं होना चाहिए, ठीक है। आ, तो हमने प्रमुखता से बात किया। उस समय में आपने देखा कि सरकार सब विधायक का निधि सब मुख्यमंत्री दो दो करोड़ रुपया रख लिया कि नहीं खर्च कर सकते। अभी आपके ऑलरेडी Bihar में दो तीन साल से लॉकडाउन है, क्षेत्र में काम नहीं हुआ और उस समय में आप विधायक का फंड आप रोक दे रहे हैं, तो उस क्षेत्र में काम क्या होगा? और क्षेत्र
आपको नहीं लगता कि थोड़ा बोल बचन ज़्यादा हो गया, उसी के कारण ये सारी चीज़ें हुई?
नहीं नहीं नहीं, मेरा मुझे लगता है कि
मतलब यूपी चुनाव में Mukesh Sahani कुछ ज़्यादा बोल दिए जो नहीं बोलना चाहिए था।
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल ही नहीं। मेरे अपने हैसियत के अनुकूल हमने बोला, मेरा जो बोलने का तरीका है उस पर बोला। हाँ, हम किसी का चमचागिरी नहीं कर सकते हैं, किसी के गोद में बैठ नहीं सकते हैं। हमारा अपना स्वतंत्र विचारधारा है, हमारी आरक्षण की लड़ाई है, हम लड़ते रहेंगे, चाहे दुनिया में कोई ताकत क्यों ना हो। आज मोदी जी है, कल राहुल जी आएंगे तो भी उनसे हम लड़ेंगे। हमें निषाद को आरक्षण चाहिए और हमसे आप लोगों ने वादा किया वो आप पूरा कीजिए, ठीक है। हम निषाद को आरक्षण दिलाने के लिए, उनके हक अधिकार लड़ाई लड़ने के लिए आए थे, हम यहाँ पार्टी बनाने के लिए नहीं आए थे। ये एक परिस्थिति बना कि 2018 में हमें पार्टी बनाना पड़ा, लेकिन हम 2014 से लेकर लगातार अठारह चार साल हमने संघर्ष हमने किया, ठीक है। अब ये मुझे लगता है कि पार्टी बना के जो पावर उनके पास, वो पावर अपने पास लेकर वो काम करना है, तो अब उस पावर के लिए हम लोग संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन हमें आरक्षण के लिए हम कैसे पीछे हट जाएंगे? हम अपने पार्टी को विस्तार करेंगे तब ना हमें आ, हमारे सांसद दिल्ली में होंगे या Bihar में हमारे भरपूर विधायक होंगे। आज चार गो छः गो रहेगा तो तोड़ ही लेते हैं ना। अब देखें ना किस तरीके से लोग लाल देख, यही अगर हमारे पास जैसे भारतीय जनता पार्टी के पास या RJD के पास एक अच्छा सीट है, अस्सी को RJD के पास विधायक है, जब हमारे पास अस्सी को विधायक होगा तो क्यों कोई तोड़ पाएगा? तो इसलिए हम अपने जनाधार को बढ़ाएंगे, विधायक बढ़ाएंगे, तो इसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं। तो हमें लगता है जरूर।
आपको नहीं लगता एक नया ट्रेंड शुरू हुआ है कि जो बड़ी पार्टी है छोटी पार्टियों को ख़त्म कर रही है?
हाँ, ये तो अभी देखने के लिए तो मिल रहा है। अभी आप देखिए तो
एलजेपी की बात करें, VIP की बात करें, फिर ओवैसी की पार्टी की बात
हाँ, हाँ, तो ये सब चीज़ चीज़ें जो है वो गलत हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो फिर लोकतंत्र कहाँ जिंदा रहेगा? आप छोटे पार्टी को आप मौका ही नहीं दे रहे हैं। जो पहले से पार्टी बना हुआ वही पार्टी देश पे राज करेगा। छोटी पार्टी को खरीद लेगा, गुमराह करेगा, डराएगा, धमकाएगा, पचास तरह के बातें होता है और लोग डर धमक के चला जा रहा है। इसके लिए कानून में बदलाव की आवश्यकता है। और इसमें मुझे लगता है कि पाँच दस बीस विधायक के नीचे अगर जिसकी पार्टी हो, हंड्रेड परसेंट जाए तब आप उनको मान्यता दो, या ना तो ना जाए, उस चुनाव करके जाए, चुनाव में जीत के जाए, जिस पार्टी में बने उसी पार्टी में आपको रहना पड़े, ठीक है। तो सरकार कानून एक बनना चाहिए, ठीक है। और जो लोग ये करते हैं उसको समय समय पे उसको जवाब मिलेगा, क्या समझे, चाहे कोई भी क्यों ना हो। कल अगर इस तरीके से काम हम करेंगे तो हमको भी देश के जनता जवाब देंगे, ठीक है।
अभी आप एनडीए में नहीं हैं, सत्ता में नहीं हैं, तो आपने अपने लोगों को कहा था, मुझे याद है, कि सत्ता में रहने का एक अलग मजा होता है, सत्ता में रहने के बाद ही आप अपने लोगों के लिए कुछ कर सकते हैं।
जी जी।
तो क्या लगता है Mukesh Sahani फिर से सत्ता में आएंगे? अगर अगर आएंगे तो कैसे आएंगे?
निश्चित तौर पे पावर में रहकर आप जो आपके विचारधारा है उसको ऊपर आप काम करा सकते हैं। आप जब पावर में नहीं रहते हैं तो आप वो काम को नहीं करा सकते हैं। तो पावर चाहिए आपके पास, पावर आपके पास सत्ता के रूप में हो, जैसे भी हो, और वो जब आप रहेंगे तो आप लोगों को काम करा पाएंगे। तो निश्चित तौर पर हम उसके लिए संघर्ष कर रहे हैं और पुनः हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं और फिर से हमारी पार्टी है, पावर में सत्ता में हम लोग आएंगे। अपनी विचारधारा जो मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है कि Bihar में आ, कम से कम आ, दस लाख पशु को लाकर और एक अच्छा Bihar में स्मॉल डेयरी का प्रोजेक्ट जो हमने लाया सात हज़ार करोड़ रुपया का, वो पूरा Bihar में लगे ताकि दो लाख युवा को रोजगार मिल सके। तो और Bihar में आज हमारे पास दूसरे राज्य से दस लाख लीटर दूध आता है, हमें अपने राज्य से दस बीस लाख लीटर दूध दूसरे राज्य में भेजे, ये क्षमता हमें बनाना है।
लेकिन आपको लगता है कि आप कैसे सरवाइव करेंगे? एक पार्टी RJD जो आपके पीठ में खंजर भोंकी, एक BJP जो सामने से खंजर भोंकी, तो सरवाइव कैसे करेंगे? Bihar की राजनीति में कैसे सरवाइव करेंगे Mukesh Sahani?
इन लोगों को सर्वाइव अगर होना है तो Mukesh Sahani को जरूरी जरूरी है। हम तो ऐसे ही रोड पे हैं। अब आपने देखा कि आज हमने बोछा में BJP के साथ नहीं था, हमने लड़ गया, BJP का उनकी अपनी ताकत उनको समझ में आ गया और वो वहाँ पे सर्वाइव नहीं हो पाए, ख़त्म हो गए और सैंतीस हज़ार वोट से हार गए। इससे पहले भी जब हम RJD के साथ थे, जब हम सिमरी बख्तियारपुर में चुनाव लड़े, उस समय जेडीयू पंद्रह हज़ार वोट से हारा। तो हमारे पास वो ताकत है कि हम किसी को जिता सकते हैं और किसी को हरा सकते हैं। आज हमने 2020 में RJD के साथ नहीं रहा, एनडीए में आ गए, तो RJD हाँ
तो ये जो ताकत है ये बड़ी पार्टियों को क्यों नहीं समझ में आ रहा है?
समझ में आ रहा है ना, समझ में आया तब ना हमको ग्यारह सीट और एक एमएलसी दिया 2020 में। अगर समझ में नहीं आता तो हमको ग्यारह को सीट कोई देता।
फिर आपकी पार्टी को तोड़ भी तो दिया।
ठीक है, अभी कम संख्या जीते थे इसलिए तोड़ दिया। अब जब अभी उस समय में हमारे लिए लॉन्चिंग था, हमने ग्यारह में भी एडजस्टमेंट कर लिया, क्योंकि हमारे अपने दोस्त ने हमको धोखा दिया। हमारे 25 सीट और डिप्टी सीएम का बात होके और लास्ट आवर में हमसे गठबंधन तोड़ा, तो मतलब हमसे चीटिंग हुआ, तो उसके बाद हमने गठबंधन तोड़ा और हम अकेले जब मैदान में लड़ने के लिए गए तो लोगों को एहसास हुआ कि ये अकेले लड़ जाएगा तो हमारा खेल खराब हो जाएगा, तो हमें ग्यारह सीट और एक एमएलसी हमें दिया, जबकि हमारा इंटरनल पहले से हमको वो वो पार्टी 18 सीट का ऑफर करता था, लेकिन हम नहीं बोलते थे क्योंकि हमारा जहाँ पे हमारा बात था वहाँ पे 25 पे पहले से फाइनल हो चुका था और सामने वाला 18 हमको ऑफर कर चुका था, लेकिन हम नहीं किए। लेकिन जब इधर से हम गठबंधन तोड़े और जब हम अकेले मैदान में आए तब सामने वाले ने हमें बुलाया और सामने वाला बैठ के बात कर रहा था। उस समय में हमें थोड़ा सा गलत तरीके से कि 18 के जगह 11 पे करा लिए और उन्होंने बताया कि हमें एलजेपी को देना पड़ेगा, इनको देना पड़ेगा, उनका एडजस्टमेंट नहीं है। और उस समय में हमारा था कि तेजस्वी से बदला लेना है, RJD से बदला लेना है, क्योंकि
लेकिन अब तो ये है कि तेजस्वी से भी बदला लेना है और BJP से भी बदला लेना है, तो Mukesh Sahani अब कहाँ जाएंगे?
देखिए पुराने जख्म जो होते हैं ना वो भर जाता है, नई जख्म जो होता है वो मतलब ताज़ा रहता है। तो पुराना RJD पुराना हो चुका है,
मतलब आपका कहने का मतलब है कि RJD ने जो आपको जख्म दिया वो भर गया है,
हाँ वो भर चुका है, अभी पुराना हो चुका है। अभी लेटेस्ट तो जख्म BJP ने दिया है ना, ये अभी ताज़ा है, ठीक है। तो जब पुराना जख्म भर जाए तो फिर उस पर बहुत ज़्यादा
मतलब अगर कुछ Bihar में सियासी उठापटक होती है तो आप RJD के साथ जाएंगे, ये तय है।
नहीं, किसके साथ जाएंगे ये समय बताएगा, ठीक है। और लोग हम जाने के लिए हम जितना इंतजार सोचे उतना लोग लेने के लिए भी तो सोचे, दोनों चीज़ है। और हाँ, मतलब सम्मान के साथ मेरी जो ताकत है, मैं अगर आपको सीएम बनाऊंगा तो उसके बदले में आप हमको क्या बनाएंगे?
मतलब सम्मान के साथ।
आप भी अगर अगर आपको हम सीएम बनाते हैं, अगर आप हमको डिप्टी सीएम बनाते हैं और वादा के साथ चलते हैं तो जाहिर सी बात है हम आपके साथ हैं। अगर जब आपको अगर खुद ही सीएम बनना है और आप हमको कुछ नहीं बनाना चाहेंगे तो भला हम आपको क्यों सर,
मतलब अभी भी आपकी मांग वही है कि अगर आप सीएम बनते हैं तो मुझे डिप्टी सीएम बनाएं।
हम अगर आपको सीएम बनाते हैं तो हमको डिप्टी सीएम चाहिए, सिंपल सी बात है। अगर आपको अगर लगता है कि हम अपने से बन सकते हैं तो बनिए भाई।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि Bihar में कुछ बड़ा होने वाला है, कोई बड़ा खेल होने वाला है आने वाले समय में?
ये तो बड़ा खेल अभी जो भी होगा वो तो देखिए भारतीय जनता पार्टी करेंगे या जेडीयू करेंगे या RJD करेंगे, यही लोग को भी करना है। अभी क्या करेंगे उन्हीं को पता होगा, हम तो खाली देख रहे हैं, सुन रहे हैं, देख रहे हैं। लेकिन ज़रूर निश्चित तौर पे हमें जो जिस तरीके से दिख रहा है आने वाले समय में आ, बदलाव होगा। मुझे लगता है कि 2025 से पहले विधानसभा का चुनाव भी होगा, ठीक है। और कल क्या होगा वो तो अभी ठोस बोलना उचित नहीं है, लेकिन ये सब आज का जो लक्षण दिख रहा है उसके अनुकूल मतलब आने वाले समय में समय से पहले चुनाव होगा।
एक आखिरी सवाल यह है, आपको लगता है कि एनडीए में Nitish Kumar कंफर्टेबल है?
जिस तरीके से बयानबाजी देखने के लिए मिल रहा है, जिस तरीके से ये लोगों का आपस में कोऑर्डिनेशन है, उस तरीके से तो कंफर्टेबल तो नहीं है, ठीक है। और, और Bihar में एनडीए मतलब Nitish Kumar, और ये पहले से भी सब कोई लोग मानते ही हैं, लेकिन बीच बीच में कुछ लोग अपनी ताकत दिखाने का कोशिश करते हैं, तो कंफर्टेबल नहीं है। आपस में लड़ाई लोग को ज़रूरत से ज़्यादा हो रहा है कुछ चीज़ों को लेके। तो मुझे लगता है कि इन लोगों ने लड़ाई लड़कर Bihar के जनता के लिए काम करने का वादा किए, लेकिन वो Bihar के जनता के बारे में कम, अपने कुर्सी के लिए लोग ज़्यादा सोच रहे हैं। तो ये मुझे लगता है कि ये सब कम सोचना चाहिए, Bihar के जनता के लिए ज़्यादा सोचना चाहिए।
धन्यवाद। हमारे साथ थे सन ऑफ मल्लाह Mukesh Sahani, जो हमारे सभी सवालों को काफ़ी बेबाकी से जवाब दिया इन्होंने। और सबसे बड़ी बात है कि इनका यह भी दावा है कि आने वाले समय में काफ़ी कुछ होने वाला है, यानी कुछ बड़ा खेल होने वाला है। आप बने रहिए News24 डिजिटल प्लेटफॉर्म पर।